हेलो फ्रेंड्स, Prisha Ki Pathshala में मैं जूली आप सबका स्वागत करती हूँ। आज हम पढ़ेंगे 10 पंक्तियों का भाषण हिंदी दिवस पर। तो चलिए शुरू करते हैं। आदरणीय गुरुजन और मेरे प्यारे दोस्तों, आज मैं आपको हिंदी दिवस पर भाषण देने जा रही हूँ। हिंदी विश्व की तीसरी सबसे अधिक बोले जाने वाली भाषा है। 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास के दिन भारत में हिंदी को राजभाषा का दर्जा मिला था। तब से हर साल 14 सितंबर को हिंदी दिवस के तौर पर पूरे उत्साह के साथ भारतवर्ष में मनाया जाता है। हिंदी संवैधानिक रूप से भारत की राजभाषा है। इसका मुख्य उद्देश्य लोगों को एहसास दिलाना है कि जब तक वे हिंदी का उपयोग पूरी तरह नहीं करेंगे, तब तक हिंदी भाषा का विकास नहीं हो सकता है। हिंदी भाषा हमारे देश की संस्कृति और संस्कार की प्रतिबिंब है। हिंदी हिंदुस्तान की राजभाषा ही नहीं, बल्कि हिंदुस्तानी की पहचान भी है। हमें अपनी हिंदी भाषा पर गर्व करना चाहिए। हिंदी दिवस पर ठाना है, लोगों में हिंदी का स्वाभिमान जगाना है। तो बच्चों, अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।